एक बार की बात है एक जीवन्त जंगल में रोजी नाम का एक गुलाबी भालू रहता था रोजी अन्य भालूओं से भिन्न थी उसका दिल कोमल था और उसका सपना उन पक्षियों की तरह उड़ने का था जिनकी वह प्रशंसा करती थी अपने साथी भालूओं के संदेह के बावजू रोजी कायम रही उसने दिन रात अभ्यास किया द्रिण संकल्प से बने अपने पंखों को फैलाया एक तूफानी रात में संकट ग्रस्त एक पक्षी आकाश सिख गिर गया बिना किसी हिचके चाहट के रोजी पक्षी को बचाने के लिए अपने नए उडान कौशल का उप्योग करते हुए मदद के लिए दौन उसकी पहादुरी की खबर पूरे जंगल में पहल गए जिससे दूसरों को अपने सपनों को पूरा करने की प्रेरणा मिली रोजी की कहानी ने सभी को सिखाया कि साहस और द्रिड़ता से कुछ भी संभव है चाहे वह कितना भी असंभव क्यों न लगे उस दिन के बाद से रोजी आसमान में उड़ने लगी उन सभी के लिए आशा और द्रिड़ संकल्प का प्रतीक बन गई जिन्होंने सपने देखने की हिम्मत की झाल से कि चाही क में लोजी एक भी संकल्प का चाही कि बनसे की हिराओ उन का प्रतीकर स॥केशने